नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ परवीन। दिल्ली शराब घोटाले ने आम आदमी पार्टी को हाशिए पर धकेल दिया है। सीएम अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद से आम आदमी पार्टी में भी सियासी घमासान मचा है। इधर 2024 लोकसभा चुनाव के लिए पहले चरण के लिए देश में 19 अप्रैल को मतदान है, जिसमें 21 राज्यों की 102 सीटों पर वोट डाले जाएंगे। लेकिन आम आदमी पार्टी के स्टार प्रचारक तिहाड़ जेल में बंद है। वहीं उनके दो मंत्री मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन भी तिहाड़ में ही बंद हैं। और दिल्ली और पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार है, लेकिन इन दोनों ही राज्यों में चुनाव प्रचार के नाम पर कोई बड़ा चेहरा मैदान में नहीं है। ले दे के सिर्फ केजरीवाल ही आम आदमी पार्टी के स्टार प्रचारक थे, वो भी जेल में हैं। लेकिन इस बीच एक राहत देने वाली खबर आम आदमी पार्टी के लिए सुप्रीम कोर्ट से जरूर आई है कि सुप्रीम कोर्ट 15 अप्रैल को केजरीवाल की अर्जी पर सुनवाई करेगा। लेकिन देश की सबसे बड़ी अदालत में केजरीवाल की याचिका पर सुनवाई को लेकर कई तरह के सवाल सुलग रहे हैं। ये सवाल हैं, शराब घोटाले में क्या केजरीवाल को मिलेगी राहत? 15 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में क्या होगा ईडी का रुख? क्या संजय सिंह को मिली जमानत के आधार पर मिलेगी राहत? क्या चुनावों तक तिहाड़ जेल में ही रहेंगे अरविंद केजरीवाल? दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी वाली याचिका पर 15 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। Justice Sanjeev Khanna और Justice Dipankar Dutta मामले की सुनवाई करेंगे। Delhi High Court ने केजरीवाल की गिरफ्तारी को सही ठहराया था। High Court के इस फैसले के बाद केजरीवाल ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। केजरीवाल ने ईडी की गिरफ्तारी के खिलाफ देश की सबसे बड़ी अदालत में याचिका दायर की थी। केजरीवाल की ईडी की गिरफ्तारी को यहां पर गैर कानूनी बताया है। आपको बता दें कि Delhi High Court ने 10 अप्रैल को केजरीवाल को राहत नहीं दी थी। Delhi High Court ने केजरीवाल की गिरफ्तारी को सही बताया था, जो अरविंद केजरीवाल के लिए सबसे बड़ा झटका था। High Court ने अपने आदेश में कहा था कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी गैर कानूनी नहीं है। ईडी के पास उन्हें जांच में शामिल करने के लिए सिर्फ यही एक रास्ता बचा था। उन्होंने छह महीने से ज्यादा वक्त तक बार-बार समन जारी कर पेश होने के लिए कहा गया, लेकिन उन्होंने इसका पालन नहीं किया। यही उनकी गिरफ्तारी की सबसे बड़ी वजह थी। High Court ने कहा था कि आम आदमी या किसी मुख्यमंत्री के लिए अलग-अलग कानून नहीं हो सकता, कानून सबके लिए एक समान है। जस्टिस स्वर्णकांता शर्मा ने अपने आदेश में कहा कि गिरफ्तारी अवैध थी या नहीं, गिरफ्तारी के मुद्दे पर फैसला राजनीतिक बयानबाजी से नहीं बल्कि कानून के दायरे में रहकर कानून के इस्तेमाल से किया जाना चाहिए। जबकि आम आदमी पार्टी ने Delhi High Court के फैसले पर भी सवाल खड़े कर दिए थे। आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था,
आज जो फैसला High Court का आया है कोर्ट है, कोर्ट के इंस्टीट्यूशन है, इंस्टीट्यूशन का हम सम्मान करते हैं और हम सम्मानपूर्वक ये कहना चाहते हैं कि हम इस फैसले से सहमत नहीं हैं और इस फैसले के खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपनी बात रखेंगे।
तो आम आदमी पार्टी के नेता सौरभ भारद्वाज के इस बयान से साफ है कि आम आदमी पार्टी को न्यायपालिका पर भी भरोसा नहीं है। उन्हें लगता है कि अदालत भी उनके साथ इंसाफ नहीं कर रही है। इधर Delhi High Court के अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज करने पर तो बीजेपी नेता सुधांशु त्रिवेदी ने कहा था कि आम आदमी पार्टी का अहंकार चकनाचूर हो गया है। स्वघोषित कट्टर ईमानदार अरविंद केजरीवाल का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह से तार-तार हो गया। उन्होंने आगे कहा,
आम आदमी पार्टी का अहंकार चकनाचूर हो गया है। स्वघोषित कट्टर ईमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार-तार हो गया।
तो बीजेपी नेता के इस बयान से भी साफ है कि यहाँ पर आम आदमी पार्टी जो अपने आप को यहाँ पर कट्टर ईमानदार का तमगा लिए घूमती है वो ही दागदार है। Delhi High Court ने 9 अप्रैल को शराब नीति मामले में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी रिमांड को सही ठहराया था। High Court ने कहा कि ईडी ने हमारे सामने पुख्ता सबूत पेश किए, हमने बयानों को देखा जो बताते हैं कि गोवा के चुनाव के लिए पैसा भेजा गया था। High Court ने फैसले में सीएम को रिमांड पर भेजने का फैसला भी बरकरार रखा। High Court ने कहा कि हमें संवैधानिक नैतिकता की फिक्र है, ना कि राजनीतिक नैतिकता की। मौजूदा केस केंद्र और केजरीवाल के बीच नहीं है, ये केस केजरीवाल और ईडी के बीच है। High Court ने कहा था कि ईडी ने कानूनी प्रक्रिया का पालन किया है, उसके पास हवाला ऑपरेटर्स और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों के बयान हैं। शराब नीति केस में अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी गैर कानूनी नहीं है, ईडी की गिरफ्तारी की कार्रवाई सही है। केजरीवाल ने दलील दी कि ईडी के पास कोई सबूत नहीं है, वो मनी लॉन्ड्रिंग में शामिल थे। ये कहना है दिल्ली के मुख्यमंत्री की हवाला ट्रांजैक्शन कर रहे होंगे, यह हास्यास्पद है। ईडी ने कहा कि अपराधी और आरोपी ये नहीं कह सकते कि हम गुनाह करेंगे, हमें इसलिए गिरफ्तार नहीं किया जाएगा क्योंकि चुनाव है। हम अंधेरे में तीर नहीं चला रहे, हमारे पास व्हाट्सएप चैट है, हवाला ऑपरेटर्स के बयान है और इनकम टैक्स का डेटा भी है। शराब घोटाले में दिल्ली सीएम को 21 मार्च को ईडी ने अरेस्ट किया था। ईडी ने 22 मार्च को केजरीवाल को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया था। कोर्ट ने दिल्ली सीएम को 28 मार्च तक ईडी रिमांड पर भेजा, जो बाद में 1 अप्रैल तक बढ़ा दी गई। 1 अप्रैल को कोर्ट ने उन्हें 15 अप्रैल तक की न्यायिक हिरासत में तिहाड़ जेल भेज दिया था। वो पिछले 9 दिनों से तिहाड़ जेल में बंद थे। शराब नीति केस के गवाह राघव मंगुटा और शरत रेड्डी के बयान पीएमएलए के तहत रिकॉर्ड किए गए। ईडी ने केजरीवाल के खिलाफ सबूत इकट्ठा किए कि वो साजिश में शामिल थे और पूरी तरह से इन्वॉल्व थे, यानी कि किंग पिन यहाँ पर केजरीवाल को बताया। ईडी ने खुलासा किया कि केजरीवाल आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पर भी इस मामले में शामिल थे।
गिरफ्तारी पर सवाल उठने का मसला है। हम जानते हैं कि गिरफ्तारी और रिमांड की जांच कानून के हिसाब से होगी, ना कि चुनाव की टाइमिंग को देखकर। केजरीवाल चुनाव की तारीखों से पक्के तौर पर वाकिफ होंगे, उन्हें पता होगा कि इलेक्शन कब होने। ये नहीं कहा जा सकता कि गिरफ्तारी का वक्त ईडी ने तय किया है। दस्तावेज और सबूत पेश किए गए, इससे साबित होता है कि ईडी ने कानून का पालन किया और इसी कानून के तहत उन्हें गिरफ्तार किया गया। ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर महज दो लाइन का नहीं था। ईडी के पास हवाला डीलर्स और गोवा इलेक्शन के आप कैंडिडेट के भी बयान हैं। ईडी ने हमारे सामने काफी सबूत पेश किए, ये सब दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा। और बयानों को देखा जाए जो बताते हैं कि पैसा गोवा के चुनाव में भेजा गया। ये बयान किस तरह रिकॉर्ड किए गए, किस बात पर शक करना कोर्ट और जज पर कलंक लगाने जैसा है। गवाहों के बयान रिकॉर्ड करने का कानून जो है वो सौ साल पुराना है, ना कि एक साल पुराना कि याचिकाकर्ता को फंसाने के लिए इसका गलत इस्तेमाल किया गया। यानी यहाँ पर हाई कोर्ट ने साफ कर दिया कि जो भी ईडी ने सबूत पेश किए गए हैं वो पुख्ता सबूत है। और साथ ही साथ हाई कोर्ट ने कहा, हमने देखा है कि किसने किसको चुनाव लड़ने के लिए टिकट दिया और किसने किसको इलेक्टोरल बॉन्ड दिया। ये दावा कि केजरीवाल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूछताछ की जा सकती है, इसे खारिज किया जाता है। यह आरोपी तय नहीं करेगा कि जांच किस तरह की जाएगी। जांच आरोपी की सुविधा के मुताबिक नहीं की जा सकती। किसी भी आदमी के लिए भले ही वो मुख्यमंत्री क्यों ना हो, विशेष सुविधा नहीं दी जा सकती। न्यायाधीश कानून से बने हैं, ना कि राजनीति से। फैसले कानूनी सिद्धांतों पर दिए जाते हैं, राजनीतिक सुझावों पर नहीं। कोर्ट ने यह भी कहा कि कोर्ट यहां पर राजनीति की दुनिया में दखल नहीं दे सकती। हम संवैधानिक नैतिकता की फिक्र है, ना कि राजनीतिक नैतिकता की। मौजूदा केस केंद्र और केजरीवाल के बीच नहीं है, ये केस केजरीवाल और ईडी के बीच है। कोर्ट को इस बारे में सतर्क रहना है कि वो बाहरी तत्वों से प्रभावित ना हो। बीजेपी नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने भी यहाँ पर एक बड़ा बयान दिया था जब दिल्ली हाईकोर्ट से अरविंद केजरीवाल को झटका लगा था। अरविंद, उन्होंने कहा था कि अरविंद केजरीवाल भ्रष्टाचारी हैं और वो जेल में ही रहेंगे। केजरीवाल की याचिका कहती थी कि उन्हें अवैध रूप से अरेस्ट किया गया, उसे हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया। आपको बता दें कि 21 मार्च 2024 को ईडी ने केजरीवाल को उनके घर से दसवां समन और सर्च वारंट लेकर जब वो टीम पहुंची थी, उसके बाद ही ईडी ने कुछ घंटों की पूछताछ के बाद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया था। केजरीवाल गिरफ्तार होने वाले पहले सिटिंग सीएम हैं। इससे पहले झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन को ईडी ने गिरफ्तार किया था, लेकिन सोरेन ने ईडी की हिरासत में राजभवन जाकर इस्तीफा दे दिया था, जबकि केजरीवाल जेल से सरकार चलाने पर अड़े हुए हैं। अब देखना होगा कि केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट से भी राहत मिलती है या नहीं, लेकिन फिलहाल इसके आसार कम नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनके खिलाफ जो ईडी ने सबूत पेश किए हैं वो काफी ज्यादा यहाँ पर कहें कि पुख्ता सबूत है। लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि 15 अप्रैल का दिन केजरीवाल के लिए काफी अहम रहने वाला है। केजरीवाल को लगता है कि संजय सिंह की तरह उन्हें भी सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल जाएगी। वहीं ईडी और सीबीआई दोनों ही केजरीवाल को जेल से बाहर निकलने नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता है इससे अगर अब की बार केजरीवाल जेल से बाहर गए तो वो फिर से जांच एजेंसियों के हाथ यहाँ पर मुश्किल से ही लग सकते हैं और जांच को प्रभावित कर सकते हैं, क्योंकि केजरीवाल काफी शातिर हैं।
आप जिस तरह से उन्होंने यहाँ पर जो सबूत पेश किए गए हैं वो भी ये बताते हैं कि वो इस मामले में दखल दे सकते हैं। तो सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और capital TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।